जय सिया राम दोस्तों, मकर संक्रांति पर राम जी की चौदह पत्तल निकालने का नियम लिया जाता है। यह नियम सभी को लेना चाहिए। हमें अपने जीवन का भरोसा नहीं है कब तक हम जीवित हैं, कब मृत्यु आ जाए, तो उससे पहले ही कुछ ना कुछ दान तो हमें अवश्य ही कर देना चाहिए। मकर संक्रांति से राम जी की चौदह पत्तल निकालने का नियम लिया जाता है। यह नियम कैसे लेना है, किनके नाम से पत्तल निकालनी है, कौन से महीने में निकालनी है, उसकी सारी जानकारी हमारे चैनल पर है और लिंक भी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। आप वहां पर जाकर राम जी की चौदह पत्तल निकालने का नियम ले सकते हैं। संपूर्ण जानकारी आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, आपको मिल जाएगी। इस वीडियो में हम आपको राम जी की पत्तल निकालने के बाद उद्यापन कैसे करना है, उद्यापन की सरल विधि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। मित्रों, राम जी की चौदह पत्तल निकालने के बाद उसका उद्यापन भी जरूर करना चाहिए, क्योंकि कोई भी हम नियम लेते हैं, धर्म करते हैं, तो उसका उद्यापन जब तक हम नहीं करते उसका हमें पूर्ण फल नहीं मिलता। उद्यापन करने के लिए मित्रों, आप राम जी के मंदिर में जाएं। राम जी की, लक्ष्मण जी, सीता जी और हनुमान जी की मूर्तियां बनी होती हैं। आप पंडित जी से मूर्तियों के साइज़ के नाप के कपड़े ले आएं और उन्हीं के नाप के वस्त्र राम जी, सीता जी, लक्ष्मण जी और हनुमान जी के लिए आप टेलर से सिलवा लीजिए। यदि आपको सिलाई आती है तो आप खुद भी भगवान जी के वस्त्र सिल सकते हैं। तो इस तरह से राम मंदिर में जाकर राम दरबार के सभी वस्त्र आप सिलवा लीजिए या सिल लीजिए और ये सारे वस्त्र आप मिनस कर मंदिर में दे आएँ। पंडित जी उन वस्त्रों को स्वयं ही राम दरबार में भगवान जी को पहना देंगे और साथ में कुछ मीठा दे आएँ और दक्षिणा दे आएँ। मीठे में आप रेवड़ी, मूंगफली, गज्जक, तिल गुड़ के लड्डू वगैरह बना सकते हैं, चाहें तो गुड़ दे आएँ और साथ में आटा दे आएँ, दाल दे आएँ, चावल दे आएँ, क्योंकि खिचड़ी का दान भी बहुत अधिक अच्छा होता है। और साथ में तिल दे आएँ। उसके ऊपर आप अपनी श्रद्धा के अनुसार 10, 20, 21 जितनी भी आपकी श्रद्धा है उतनी ही दक्षिणा रख दीजिए और जल से लोटा लेकर इन सारे सामान को हाथ से दो बार घुमाकर मिनस दीजिए और राम दरबार के सारे वस्त्र आप मंदिर में, जिस भी मंदिर में आप पूजा करने जाते हैं, आपके घर के पास जो भी मंदिर है वहाँ पर चले जाएं और राम दरबार के वस्त्र आप सिलवा दीजिए। उसमें सीता माता के वस्त्र, राम जी के वस्त्र, लक्ष्मण जी के, हनुमान जी चरणों में बैठे होते हैं राम जी के, उनका पटका या वस्त्र आप सिलवा दीजिए। और राम जी की चौदह पत्तल जो आपने वर्ष भर में निकाली हैं या तीन वर्ष में, जितने भी वर्ष में आपकी पूरी हुई हैं, उसके बाद आप उनका उद्यापन अवश्य ही करें। इस विधि से आप उद्यापन करते हैं तो आपकी निकाली हुई संपूर्ण पत्तलों का फल आपको मिलता है और आपका जो भी आपका नियम है वो पूरा हो जाता है। तो मित्रों, इस तरह से राम जी की पत्तल का आप अंत में जब आपकी पूरी हो जाए तो इस तरह से उद्यापन अवश्य ही करें। आपको उद्यापन की ये छोटी सी विधि जानकारी अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय सिया राम अवश्य लिखें। जय सिया राम दोस्तों।